देश में बेशक कोरोना वैक्सीन आ गई है, लेकिन कोरोना महामारी अभी तक पीछा नहीं छोड़ रही है। महाराष्ट्र में कोरोना का प्रभाव कम होने का नाम नहीं ले रहा। महाराष्ट्र में पिछले एक महीने में सबसे ज्यादा संक्रमण के मामले सामने आए। पिछले सात दिनों से रोजाना लगातार तीन हजार से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। महाराष्ट्र में फिर से कोरोना संक्रमण ने दस्तक दी तो राज्य सरकार और प्रशासन की चिंताएं बढ़ गई। यहां तक कि बढ़ते मामलों को देखते हुए महाराष्ट्र के तीन जिलों में लॉकडाउन लगा दिया गया। महाराष्ट्र के तीन जिलों में लॉकडाउन लगाया गया। यवतमाल, अमरावती और अकोला में दोबारा लॉकडाउन लगाया गया। जिलों में अट्ठाईस फरवरी तक लॉकडाउन रहेगा। इन जिलों में स्कूल, कॉलेज और कोचिंग क्लासेस भी बंद रहेंगी। किसी भी धार्मिक कार्य की अनुमति नहीं दी जाएगी, तो वहीं शादियों में केवल पचास व्यक्तियों की अनुमति रहेगी। स्विमिंग पूल और इंडोर गेम भी बंद रहेंगे। मुंबई में भी बढ़ते मामलों को रोकने के लिए बी एम सी ने कमर कस ली है। नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। लापरवाह लोगों के खिलाफ बी एम सी ने एक बड़ी टीम बनाई है। एक इमारत में पांच से ज्यादा मरीज पाए जाने पर उस इमारत को सील कर दिया जाएगा। बिना मास्क के रेल में यात्रा करने के लिए भी मनाही होगी। दरअसल कोरोना वैक्सीन के आने के बाद लोग ज्यादा लापरवाह हो गए थे। कोरोना नियमों को और मास्क को भूल बैठे। इस लापरवाही की वजह से कोरोना संक्रमण बढ़ता गया और अचानक से इतने मामले सामने आए, जिसकी वजह से दोबारा लॉकडाउन लगाना पड़ा। कोरोना संक्रमण ने महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा लोगों की जान ली है। कोरोना से देश में तैंतीस फीसदी मौतें सिर्फ महाराष्ट्र में ही हुई हैं और अब तक यहां पर इक्यावन हजार छह सौ इकतीस लोग कोरोना की वजह से जान गंवा चुके हैं। अभी भी हर दिन सबसे ज्यादा मौत महाराष्ट्र में ही हो रही है। news डेस्क, Khabrain Abhi Tak.